जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग itc कंपनी के बारे में बात करेंगे। itc के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी हुए हैं और साथ में इस कंपनी ने इंटरिम dividend देने की भी बात कही है। तो सबसे पहले हम लोग dividend के बारे में जान लेते हैं कि dividend कब मिलेगा, कितना रुपया मिलेगा और फिर अंत में इसके जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए हैं उसके ऊपर चर्चा करेंगे। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, itc कंपनी जो है भारत में मल्टीपल बिजनेसों में कूदी हुई है। यह बड़े-बड़े शहरों में होटल बनाती है, इसके अलावा पेपर बोर्ड और पैकेजिंग का भी काम करती है। आपने itc का कॉपी जरूर खरीदा या देखा होगा। इसके अलावा यह कंपनी एफएमसीजी सेक्टर में भी कूदी हुई है। तो जो आप आशीर्वाद का आटा खाते हैं, आशीर्वाद कंपनी का, यही कंपनी बनाती है। इसके अलावा itc का फुल फॉर्म होता है इंडियन टोबैको कंपनी, अर्थात भारत में जो सिगरेट और तंबाकू का सबसे बड़ा कारोबार करने वाली कंपनी है, यही कंपनी है। जो लोग पहली बार सुन रहे होंगे उनको थोड़ा अजीब लगेगा, लेकिन सच है कि itc भारत में सब सिगरेट जो बनाने वाली कंपनी है, यही सबसे बड़ी कंपनी है जो सिगरेट बनाती है। लेकिन हम लोग मुद्दे पर आते हैं और काम की बात करते हैं। देखिए, कंपनी का मार्केट कैप है दो लाख नब्बे हज़ार पाँच सौ सत्तर करोड़ रुपए। जी, मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी काफ़ी बड़ी है। कंपनी का शेयर प्राइस है दो सौ पैंतीस रुपये तथा हाई लगा चुका है दो सौ अड़तीस रुपये का। कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम अब तक यहाँ तक आया है। बात करें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग की, तो यह मीटिंग तीन फरवरी दो हज़ार बाईस ईस्वी को हुआ है और इसी मीटिंग में कंपनी ने इंटरिम dividend देने की बात कही है तथा क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के नतीजे जारी किए हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसके इंटरिम dividend के बारे में देख लेते हैं कि कब मिलेगा, उसके बाद क्वार्टर थ्री के रिजल्ट के ऊपर चर्चा होगी। देखिए, कंपनी ने कहा है कि वह पाँच रुपये पच्चीस पैसा प्रति शेयर पर dividend देने जा रही है, यानी कि एक शेयर पर आपको पाँच रुपये पच्चीस पैसे मिलेंगे। रिकॉर्ड डेट रखा गया पंद्रह फरवरी। अगर आपका नाम कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में पंद्रह फरवरी के पहले तक आता है या पंद्रह फरवरी तक आता है तो आपको इस कंपनी का dividend दिया जाएगा। पेमेंट डेट है चार मार्च। जिसको इस कंपनी का dividend का पेमेंट मिलेगा उसका पेमेंट चार मार्च के पहले तक उसके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। बात करें कुछ पास्ट के dividend हिस्ट्री की, तो ये कंपनी साल में दो बार dividend देती ही देती है। पिछली बार कंपनी ने दस जुलाई दो हज़ार इक्कीस ईस्वी को dividend दिया था पाँच रुपये पचहत्तर पैसा, यानी कि पिछली बार कंपनी ने एक शेयर पर पाँच रुपये पचहत्तर पैसा दिया था, इस बार पाँच रुपये पच्चीस पैसा दे रही है। अब देखिए क्या है कि कंपनी साल में दो बार dividend देती है, तो जब पहली बार dividend देती है तो थोड़ा कम देती है, इसके बाद जब dividend मिलेगा दूसरा dividend तो इससे अधिक रुपया मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको बातें समझ में आ गई होंगी। अब हम लोग इसके जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए हैं उसके ऊपर बात करते हैं। देखिए दोस्तों, कंपनी ने जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं उसके लिए मैंने यह चार्ट बनाया हुआ है। सारे फिगर्स करोड़ में है, सिर्फ अर्निंग पर शेयर को छोड़कर। कंपनी का रेवेन्यू, रेवेन्यू क्वार्टर थ्री में अठारह हज़ार सात सौ सतासी करोड़ रुपए का हुआ है, जो कि क्वार्टर टू में पंद्रह हज़ार तीन सौ तेरह करोड़ का था। और साल भर पहले देखें, यानी कि पिछले साल जो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आए थे उसमें कंपनी का रेवेन्यू चौदह हज़ार छः सौ सत्तर करोड़ का था। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है। अगर बात करें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, जिसे शॉर्टकट में पीएटी कहते हैं, क्योंकि यह टैक्स वैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है, इसलिए इसको शुद्ध मुनाफा कहते हैं। क्वार्टर थ्री में कंपनी का शुद्ध मुनाफा चार हज़ार एक सौ अठारह करोड़ रुपए का हुआ है, जो कि क्वार्टर टू में तीन हज़ार सात सौ तिरसठ करोड़ का था। और अगर साल भर पहले देखें तो कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स तीन हज़ार पाँच सौ सतासी करोड़ का था। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी कि शुद्ध मुनाफा, यह भी सालाना स्तर पर और क्वार्टरली स्तर पर बढ़ा ही है। अब बात करें अगर अर्निंग पर शेयर की, अर्निंग पर शेयर को शॉर्टकट में ईपीएस कहते हैं और यह एक शेयर पर साल भर में कितना रुपया बढ़ा उसको बताता है। तो अर्निंग पर शेयर भी क्वार्टर थ्री में देखें तो तीन रुपया उनतीस पैसा हुआ है, जो कि क्वार्टर टू में तीन रुपया दो पैसा था और साल भर पहले दो रुपया सतासी पैसा था। अगर ओवरऑल देखें तो क्वार्टर थ्री के जो रिजल्ट आए हैं उसके मुताबिक कंपनी का रेवेन्यू, मुनाफा, अर्निंग पर शेयर हर एक चीज़ बढ़ा है, तो इससे लगता है कि कंपनी ग्रोथ कर रही है। और अगर देखें तो कंपनी के ऊपर दो सौ उनहत्तर करोड़ रुपए का कर्ज है, लेकिन कंपनी के पास रिजर्व भी है दो हज़ार चार सौ सात करोड़ का। तो कंपनी जब चाहे अपने कर्जे को रिड्यूस कर सकती है, उसको ख़त्म कर सकती है। और चूंकि यह कंपनी बहुत सारे बिजनेसों में कूदी हुई है तो स्वाभाविक है इसके ऊपर थोड़ा बहुत कर्जा रहेगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो ज़रूर पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।